क्वेश्चन नंबर 27 यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं। क्वेश्चन में दिया है आपको two rigid vessels A and B. Rigid vessels हैं, इसका मतलब इनका वॉल्यूम चेंज नहीं किया जा सकता है, खुद एक्सपेंड होके वॉल्यूम चेंज नहीं होगा, है ना, हम चाहेंगे तभी होगा। Each of the volume is 200 ml containing an ideal gas. Ideal gas का जो सीवी का वैल्यू है वो 12.5 के बराबर दिया हुआ है, ठीक है। यहां से आपको कुछ पता चल रहा है क्या? हम जानते हैं कि आर की वैल्यू होती है 8.3 और इसमें यदि मल्टीप्लाई करते हैं हम एफ बाई टू से, F by two into R, तो हमें सीवी मिल जाता है विच इज 12.5। तो देखिए इसको यहाँ मल्टीप्लाई करिए तो मिलेगा आपको 25 डिवाइडेड बाय 8.3, एफ की वैल्यू आपको मिल जाती है आठ दिया चौबीस, तो लगभग 3 के आसपास मिल जाता है। यानी कि मोनो एटॉमिक गैस से हम डील कर रहे हैं, ठीक। सवाल में हो सकता है जरूरत ना भी पड़े, लेकिन फिर भी आपको बता दिया कि आप याद भी रख सकते हैं कि 12.5 है, इसका मतलब ये मोनो एटॉमिक गैस है। The vessels are connected to a manometer tube containing mercury. The pressure in the both the vessels is 75 centimeter of mercury and temperature is 300 Kelvin. Find the number of moles of the gas in each vessel. Because दोनों वेसल्स के लिए प्रेशर बराबर है और टेम्परेचर भी बराबर है। देखिए आइडेंटिकल वेसल्स हैं तो इनका वॉल्यूम V naught V naught है, इनके प्रेशर कहे गए हैं दोनों के बराबर हैं, P naught P naught, temperature भी कहे गए हैं बराबर हैं, तो इनके नंबर ऑफ मोल्स भी तो बराबर होंगे। सबने कहा सही बात है सर। तो मैं किसी भी एक इस कंटेनर के लिए आइडियल गैस इक्वेशन का इस्तेमाल कर सकता हूं, that pressure into volume is equal to moles R into T. तो चलिए इसके लिए लिखना स्टार्ट करते हैं ए वाले कंटेनर के लिए। तो फोर ए हम यहां लिख सकते हैं PV is equal to N R T. तो यहां से नंबर ऑफ मोल्स मिल जाएगा हमारे पास PV upon R T के बराबर। प्रेशर हमारे पास कितना है, सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर ऑफ मरकरी। जब भी आपको ऐसे दिया जाए मरकरी की हाइट के टर्म्स में आपको प्रेशर दिया जाए तो आपको एटमॉस्फेरिक पास्कल में प्रेशर कैसे निकालना है, रो जी एच वाला फॉर्मूला लगाकर। तो यहाँ लिखेंगे प्रेशर को रो जी एच, वॉल्यूम हमें दिया है 200 ml यानी कि 200 सेंटीमीटर क्यूब। यहाँ पे 10 टू पावर माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो मीटर क्यूब में आपको वॉल्यूम मिलेगा एसआई यूनिट में। Divided by R is 8.3, temperature is how much, 300 kelvin, 300 kelvin है टेम्परेचर, यहाँ आ जाएगा आपके पास 300। तो मरकरी का डेंसिटी कितना होता है 13600, याद होना चाहिए आपको, सवालों में हो सकता है ना दिया हो। मरकरी का डेंसिटी किलोग्राम पर मीटर क्यूब में इतना है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में 13.6 होता है।
Into G is 10, H is 75 into 200 into 10 raised to the power minus 6 divided by 8.3 into 300। इसको आप सॉल्व करेंगे तो आपको नंबर ऑफ मोल्स मिलने वाले हैं कितने, 0.008 के बराबर। चेक कर लीजिए, मैं कर चुका हूं, 0.008 मोल्स हमें मिलने वाले हैं। ठीक है, अब देखिए आगे सवाल में आपसे क्या पूछा है। ए पार्ट हो चुका है, बी पार्ट में कहा है कि 5 joule of heat is supplied to the gas in the vessel A and 10 joule of the gas in the vessel B. अब हीट दी जाती है, वेसल ए को भी हीट दी जाती है, वेसल बी को भी हीट दी जाती है। इन ट्यूब्स का वॉल्यूम जो है आपको नेग्लेक्ट करना है, ट्यूब्स का वॉल्यूम आपको नेग्लेक्ट करना है। तो यहां हीट देते हैं तो वॉल्यूम इसका तो चेंज होगा नहीं, ये बात हम मान, मान चुके हैं कि हाँ सर वॉल्यूम तो चेंज होगा नहीं, क्योंकि ये ट्यूब तो बहुत पतली पतली है। यदि मान लो ये, ये मरकरी यदि खिसक भी जाता है ऊपर नीचे तो उतना ज्यादा वॉल्यूम में चेंज नहीं आएगा। तो मैं वॉल्यूम जो है इसका चेंज इसमें और इसमें कांस्टेंट मान सकता हूँ। ठीक बात है। तो यहां पे मैं लिखूंगा कि वर्क डन हम जानते हैं दोनों दोनों कंटेनर्स के लिए, for A and B both Q is equal to delta U plus W होता है, राइट। यहाँ पे W जो है दोनों में जीरो के बराबर है, चाहे आप A में देखें चाहे B में देखें, because volume जो है चेंज नहीं हो रहा है, इसका मतलब कि वर्क डन जीरो के बराबर है। इसका मतलब जितना हीट हम दे रहे हैं वो इंटरनल एनर्जी में चेंज करने के काम आ रहा है। और इंटरनल एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है आइडियल गैस के लिए, F by two N R delta T, या कह सकते हैं कि N C V delta T के बराबर है। तो Q की जो वैल्यू है वो N C V delta T के बराबर होने वाली है। तो यदि मैं पहले की बात करूं, पहले वाले कंटेनर को हमने कितना जूल एनर्जी दिया है, 10 जूल हमें दिया है, 5 जूल दिया है जी। तो 5 जूल दिया है हमने ए के लिए, और उसमें नंबर ऑफ मोल्स निकाल चुके हैं 0.008, F by two N R N C V delta T करना है ना, N into C V, C V कितना है हमारे पास 12.5, 12.5 into delta T. Final temperature जो है let's say T के बराबर हो जाता है, इनिशियल टेम्परेचर कितना था 300 के बराबर है। तो इसे आप सॉल्व करिए कितना आएगा आपके पास। तो ये कैलकुलेशन भी इतना मुश्किल है नहीं, तो आपको मिल जाएगा T minus thirty three hundred is equal to five upon eight into one thousand, आ जाएगा आपके पास twelve point five, one twenty five, एक जीरो और लगा दीजिए। तो 25 से गया 5 बार, 25 से गया 40 बार, 8 से गया 5 बार, 5 से गया 5 बार, तो आपको आ जाता है answer 50। So T minus three hundred is equal to 50, T is equal to 350 kelvin. So 350 kelvin आपको मिल जाता है टेम्परेचर ए वाले कंपार्टमेंट का। अब बात करें बी वाले कंपार्टमेंट की, बी वाले कंपार्टमेंट में क्या होता है, फोर बी, फोर बी क्या होता है, मैं लिख सकता हूं कि 10 जूल उनको एनर्जी दी गई है, नंबर ऑफ मोल्स है 0.008, 10 को लिख सकता हूं 5 इंटू टू, कैलकुलेशन के लिए 5 इंटू टू लिख रहा हूं, is equal to N into C V 12.5 into delta T, T minus three hundred. तो यहाँ पे 5 के लिए हम सॉल्व कर चुके हैं, आंसर आता है, ये सॉल्व करके आता है हमारे पास 50 के बराबर। तो हमारे पास अब की बार ये 10 है, 5 की जगह 10 है, तो यहाँ पे 100 आएगा। तो हमारे पास जो टेम्परेचर फाइनल मिलेगा बी का, वो मिलेगा आपके पास 300 प्लस 100 is equal to 400 kelvin, 400 kelvin. तो टेम्परेचर इस वाले कंपार्टमेंट का 300 से 350 हुआ है और इस वाले कंपार्टमेंट का जो टेम्परेचर है वो 300 से 400 हो चुका है। वॉल्यूम अभी भी कांस्टेंट है, तो टेम्परेचर के बदलने से मैं कह सकता हूं कि प्रेशर बदल चुका होगा। तो मैं ए और बी के लिए कह सकता हूं because volume remains constant, volume constant है, नंबर ऑफ मोल्स कांस्टेंट है, तो मैं यहां पे लिख सकता हूं कि pressure is proportional to temperature. तो मैं लिखूंगा pressure P A by T A initial is equal to P A final by T A final. ये हम यहाँ पे लगा सकते हैं। पहले प्रेशर कितना था, पहले प्रेशर कितना था हमारे पास, रो जी एच के बराबर, रो जी एच के बराबर प्रेशर था, rho G into seventy five divided by temperature कितना था हमारे पास 300 केल्विन के बराबर। बाद में हमारे पास प्रेशर कितना हो चुका है नहीं पता, रो जी एच डैश मान लेता हूं मैं, एच ए कह देता हूं कि ए में हाइट कितना हो चुका है मरकरी का, divided by temperature is now 350। तो यहां देख सकते हैं रो जी से रो जी कैंसिल आउट हो चुका है, जीरो से जीरो आ चुका है, पांच से गया है छह बार, पांच से गया है सात बार। सॉल्व कर लेंगे इसे, एच ए आपको मिल जाता है कितना, 75 into seven divided by six, तीन से उड़ा सकते हैं अभी, तीन दूनी छह, तीन से चला गया आपके पास 25 times, so it's 25 into seven divided by two centimetre. ये हाइट आ चुकी है ए में। सिमिलरली यही सिचुएशन जो है, यही कंडीशन जो है हम बी के लिए लगा सकते हैं। बी के लिए लगाएंगे तो आपको मिलेगा यहाँ पे rho G into 75 divided by 300 is equal to rho G H B divided by 400। तो यहाँ रो जी से रो जी चला जाता है, जीरो से जीरो चला जाता है, तो एच बी आपको मिल जाता है 75 into forty divided by 30 या फोर बाई थ्री कर सकते हैं। आपके पास ये 25, आपके पास ये 100। सो एच बी की वैल्यू 100 के बराबर है और एच ए की वैल्यू 25 इंटू सेवन बाई टू के बराबर है, और इन दोनों की हाइट का डिफरेंस आपसे पूछा गया है, तो H A minus H B कर देंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ से Sorry H B minus H A करना होगा आपको, तो आपको मिलेगा hundred minus twenty five into seven divided by two, आ जाएगा आपके पास दो सौ माइनस एक सौ पचहत्तर डिवाइडेड बाई दो is equal to साढ़े बारह आपको सेंटीमीटर मिलने वाला है डेल्टा एच। तो हाइट में डिफरेंस ऑफ मरकरी में कितना होगा, 12.5 सेंटीमीटर के बराबर, और चेक कर सकते हैं आप, यही हमारा आंसर है। ठीक, तो इस तरीके से सॉल्व किया जा सकता है। अच्छा सवाल था ये, अच्छे तो सारे ही हैं सवाल, अच्छे अच्छे सवाल ही हम ढूंढ के करवा रहे हैं, तो ये उन अच्छों में से भी अच्छा कह सकते हैं, ये अच्छा सवाल था।
Hello my dear students, I am Neeraj Kumar Chaudhary और physics टीचर। बच्चों एक बहुत ही अच्छी इंफॉर्मेशन लेके आया हूं मैं आपके लिए, मेगा स्कॉलरशिप टेस्ट, ठीक है, यानी कि अनअकैडमी ने 26 सितंबर 11 AM पे एक टेस्ट प्लान किया है जिसमें 4 करोड़ तक के इनाम आप जीत सकते हो, ठीक है ना। अब ये टेस्ट 11th क्लास वाले भी दे सकते हैं, 12th वाले भी दे सकते हैं, 12th पास वाले स्टूडेंट भी इनको दे सकते हैं। तो इसमें जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी इनरोल कर लीजिए क्योंकि 26 सितंबर को ही है ये। और एनकेसी सर लाइव कोड डालना नहीं भूलना है, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट थिंग, अगर आप इस टेस्ट में टॉप 3 में आते हो तो आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लोगे फ्री ऑफ कॉस्ट रहेगा, यानी कि आपको 100% स्कॉलरशिप मिलेगा। 4 टू 10 रैंक आती है आपकी इनके बीच में तो 75% फ्री है, और 1 टू 11 टू 50 आती तो 50%, और ये आगे भी तो बहुत अच्छा खासा डिस्काउंट है, ठीक है बच्चों। और ये आप यहाँ पे this is known as mega combat भी आप इसको बोल सकते हो, ठीक है बच्चों। अब इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन ये है कि प्राइसेस बच्चों हाइक होने वाले हैं फिर से, अक्टूबर फर्स्ट अक्टूबर से प्राइसेस बढ़ जाएंगे, अप्रोक्सीमेटली 10 टू 12% प्राइसेस बढ़ जाएंगे। यानी कि अगर आप इनको सब्सक्रिप्शन के हिसाब से देखो, अगर 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन आपको अब 56,000 में मिल रहा है तो प्राइस हाइक होने के बाद वो आपको 62,000 के आसपास मिलेगा, ठीक है ना। ऐसी और भी है, तो जितना जल्दी हो सके आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेना है तो डिसीजन बहुत जल्दी लीजिए, बहुत जल्दी ये हाइक होने वाले हैं, ठीक है बच्चों। अब अनअकैडमी ने इतना बेहतरीन रिजल्ट दिया है बच्चों, बहुत सारे लोगों का कंफ्यूजन दूर हो गया कि भाई ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन कोचिंग और ऑफलाइन कोचिंग में कहीं ऑफलाइन बेटर तो नहीं है। तो बच्चों ये प्रूव हो चुका है, ऑल इंडिया रैंक अनअकैडमी से ऑल इंडिया रैंक 1 आई है, तो ये इस चीज का प्रूफ है कि आप ऑनलाइन कोचिंग पे 100% फुल ट्रस्ट कर सकते हो। और इस टाइम ऑफलाइन से मेरे हिसाब से कोई भी टीचर या कोई भी चीज एक बेटर एफिशिएंसी के साथ उस पर पढ़ा सकता है। तो बच्चों इस पे ट्रस्ट रखिए, as soon as possible Unacademy का सब्सक्रिप्शन लीजिए, ठीक है ना, आपको ये ऑफलाइन से बेटर ही प्रूव होगा, ठीक है बच्चों। चलिए यहीं पे मैं आपसे विदा लेता हूं, thank you, bye bye.
Question number 29 यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं, क्वेश्चन में दिया है two vessels A and B of equal volume V naught are connected by a narrow tube which can be closed by a wall. ठीक, तो जितना सवाल में कहा गया है उतना डायग्राम बना लेते हैं। हमारे पास दो कंटेनर्स हैं, क्या वेसल्स हैं, और जिनका नाम है ए और बी, और वो एक नैरो ट्यूब के द्वारा कनेक्टेड है, कुछ इस तरीके से। और कहा गया है कि वॉल्यूम बराबर है इनका, वॉल्यूम इसका भी we not है, इसका भी वॉल्यूम we not है। The vessels are fitted with piston that can be moved to change the volumes. Initially, the valve is open and vessels contain an ideal gas at an atmospheric pressure P naught and temperature T naught. इनका वॉल्यूम जो है वो वेरी किया जा सकता है, बढ़ाया कम किया जा सकता है बाय यूजिंग द पिस्टन्स। तो अभी पिस्टन्स कुछ इस पोजीशन में है कि वॉल्यूम इनके और इनके we not है और प्रेशर पी नॉट और टेम्परेचर टी नॉट, ये एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है जी। एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस लगभग, रूम की बात करें तो यहाँ 1 ATM प्रेशर, दोनों का प्रेशर टेम्परेचर बराबर है। तो मैं कह सकता हूं कितना, मैं क्या कह सकता हूं कि नंबर ऑफ मोल्स भी इन दोनों में बराबर बराबर होने वाले हैं। तो नंबर ऑफ मोल्स बराबर हैं, ठीक है जी। और ये एक वॉल्व के द्वारा जो है कनेक्टेड है, वॉल्व के द्वारा कनेक्टेड है, वॉल्व अभी क्लोज है, यानी कि आपस में इनका मिक्सचर नहीं हो रहा है। Initially the valve is open, अच्छा ओपन है वॉल्व, इनिशियली वॉल्व ओपन है, यानी कि ये आपस में मिक्स हो रही हैं, ठीक है, आपस में ये मिक्स हो रही हैं, मिक्स हो रही हैं आपस में बड़ी आराम से, इक्विलिब्रियम में आ चुके हैं, थर्मल इक्विलिब्रियम पहुंच चुका है, गैसेस का प्रेशर वॉल्यूम सब कुछ बराबर है। अब क्या कहा जाता है आगे, the walls of the vessel A are diathermic and those of B are adiabatic. ये जो वॉल्स हैं ये डायथर्मिक हैं, इसका मतलब कंडक्टिंग है, यानी कि ये हीट सराउंडिंग से आदान प्रदान कर सकती हैं। लेकिन ये जो वॉल्स हैं ये एडियाबैटिक हैं, एडियाबैटिक हैं यानी कि कोई भी हीट का एक्सचेंज सराउंडिंग के साथ नहीं होने वाला है। और क्या कहते हैं कि the valve is now closed, valve को क्लोज कर दिया जाता है, and the piston are slowly pulled out to increase the volume of the vessels to double the original volume. अब क्या करते हैं कि इसको क्लोज कर दिया जाता है, अब क्लोज कर दिया भाई, जितना मिलना था मिल लिए, अब जो जहां पे है वो वहीं पे रहेगा, जो जहां पे है वो वहीं पे रहेगा, और इनके वॉल्यूम्स को बढ़ाया जाता है। अब इनके वॉल्यूम्स को बढ़ाते हैं तो इनका वॉल्यूम हो जाता है टू we not के बराबर, और वॉल्यूम्स के बढ़ाने से क्या होगा, नंबर ऑफ मोल्स तो उतने ही रहेंगे लेकिन टेम्परेचर बदल जाएंगे, प्रेशर बदल जाएंगे। प्रेशर इसका पीबी मान लेता हूं, टेम्परेचर इसका टीबी मान लेता हूं, और इनके वॉल्यूम को यदि डबल करेंगे, इनके वॉल्यूम को यदि डबल करेंगे तो ये हो जाएगा आपके पास टू we not, और नंबर ऑफ मोल्स तो उतने ही रहेंगे, और प्रेशर हो जाता है let's say P A के बराबर, टेम्परेचर हो जाता है टी ए के बराबर।
अब क्या कहा जाता है सवाल में, find the temperatures and pressures in the two vessels. इन दोनों वेसल्स में टेम्परेचर और प्रेशर्स बताने हैं आपको कितने कितने हो जाएंगे। तो पहली बात तो ये देखिए कि ये हमेशा सराउंडिंग के साथ जो है कंडक्ट कर रहा है हीट को, यानी कि हमेशा थर्मल इक्विलिब्रियम में रहने वाला है। इसका मतलब इस इस वेसल ए के लिए जो प्रोसेस हो रही है एक्सपेंशन की, ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस है, ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस है, आइसोथर्मल प्रोसेस। और ये प्रोसेस कैसा है, ये एक एडियाबैटिक प्रोसेस है, एडियाबैटिक प्रोसेस है। गामा की वैल्यू जो है एडियाबैटिक में कितनी है, गामा के बराबर ही है, यहाँ पे गामा के बराबर है जो गामा है। आइसोथर्मल में क्या होता है जी, टेम्परेचर जो है कांस्टेंट रहता है, तो इसका मतलब temperature at A will be equal to T naught which is atmospheric temperature. और यहाँ पे बात करें PV is equal to PV जो है हम लगा सकते हैं कि P1 V1 is equal to P2 V2, pressure into volume का जो मल्टीप्लिकेशन है वो बराबर रहेगा। तो यहाँ पे प्रेशर कितना है, P नॉट पहले, वॉल्यूम पहले V नॉट बराबर फाइनल प्रेशर PA और फाइनल वॉल्यूम जो है 2V नॉट हो जाता है। तो आपको मिल जाएगा यहाँ से क्या, that PA is equal to P naught by two. Pressure original pressure का एटमॉस्फेरिक प्रेशर का आधा हो चुका है। अब बात करें यहाँ पे एडियाबैटिक कंटेनर में टू वेसल्स, यहाँ बात करें तो टेम्परेचर और प्रेशर और वॉल्यूम इनमें आपको रिलेशन निकालना है। तो मैं PV raise to the power gamma से स्टार्ट कर रहा हूँ। P V raise to the power gamma is equal to constant. तो ये लिखूंगा initial pressure P naught, initial volume V naught raise to the power gamma is equal to final pressure is PV और final volume two V naught raise to the power gamma. तो V naught से V naught यहाँ कैंसिल आउट हो जाता है, आपको मिल जाता है PV is equal to P naught divided by two raise to the power gamma. अब टेम्परेचर की बात करें, टेम्परेचर और वॉल्यूम में रिलेशन हम जानते हैं क्या होता है कि प्रेशर और वॉल्यूम में रिलेशन होता है हमारे पास दैट सॉरी वॉल्यूम और टेम्परेचर में that T into V raise to the power gamma minus one is equals to constant, is equals to constant. तो initial temperature T naught, initial volume कितना है हमारे पास V naught raise to the power gamma minus one is equal to final temperature let's say TB के बराबर है और final volume is two V naught raise to the power gamma minus one. So V naught raise to the power gamma minus one जो है वो कैंसिल आउट हो जाता है और टीबी की वैल्यू आपको मिल जाती है T naught divided by two raise to the power gamma minus one. तो ये टीबी की वैल्यू आपको यहाँ मिल जाती है, पीबी की वैल्यू यहाँ मिल जाती है और पीए और टीए की वैल्यू यहाँ पे मिल जाती है। आंसर एक बार चेक कर लीजिए, T naught and P naught by two in vessel A, ठीक है, and T naught by two raise to power gamma minus one and P naught by two raise to power gamma in vessel B. तो पहला वाला पार्ट हमने सॉल्व कर लिया है, इसके बाद हम चलते हैं बी पार्ट की तरफ।
The valve is now open for sufficient time so that the gases acquire a common temperature and pressure. Pressure temperature अंत में बराबर हो जाते हैं। Find the new values of the temperature and the pressure. तो नए टेम्परेचर प्रेशर आपको बताने हैं। तो हुआ क्या है, हो क्या रहा है यहाँ देखिए, हमारे पास एक वॉल, एक वेसल है ए, और हमारे पास दूसरा वेसल है बी। इनके प्रेशर और टेम्परेचर मैं आपको बताता हूं। प्रेशर इनके पहले थे P naught, V naught, T naught, number of moles N naught. यहां पे कितने थे pressure? P naught, V naught, T naught, N naught. फिर क्या होता है कि इनके प्रेशर चेंज कर दिए जाते हैं, पी नॉट बाई टू हो जाता है, ये V naught two V naught हो जाता है, टेम्परेचर जो है वो हो जाता है हमारे पास टी नॉट के बराबर रहता है, नंबर ऑफ मोल्स तो उतने ही रहेंगे। और यहाँ पे बात करें प्रेशर हो जाता है P naught by two raise to the power gamma, volume हो जाता है two V naught, temperature is T naught by two raise to the power gamma minus one, और नंबर ऑफ मोल्स रहते हैं उतने ही। अब इस स्टेज में, इस स्टेज में इन दोनों गैसेस को मिला दिया जाता है, वॉल्व खोल दिया जाता है। देखिए वॉल्व यदि हम खोल देंगे तो यहां से गैस और यहां से गैस जो है वो आपस में मिक्स होंगी, और क्योंकि ये वाला पार्ट सराउंडिंग से कनेक्टेड है और ये डायथर्मिक वॉल है, कंडक्टिंग वॉल है, तो हीट का ट्रांसफर सराउंडिंग से ए और बी दोनों में होने वाला है। इसका मतलब ये एक आइसोथर्मल प्रोसेस बन जाएगी। आइसोथर्मल कह सकते हैं, या फिर मैं ये कह सकता हूं कि हीट का ट्रांसफर तब तक चलता रहेगा जब तक कि ये बराबर नहीं हो जाते टेम्परेचर सराउंडिंग के और इसके। तो फाइनल टेम्परेचर तो मैं ये कह सकता हूं कितना होगा, टी नॉट के बराबर होगा। फाइनली फाइनल टेम्परेचर पूरे सिस्टम का टी नॉट के बराबर होगा। अब मैं और क्या कह सकता हूं कि नंबर ऑफ मोल्स पहले जितने थे पूरे सिस्टम में और बाद में जितने हैं वो बराबर होने वाले हैं। तो मैं नंबर ऑफ मोल्स पहले मैं यहां से निकाल लूंगा और यहां से निकाल लूंगा, और बाद में जो नंबर ऑफ मोल्स आएंगे उनको भी मैं लिख सकता हूं। तो यहां लिखूंगा मैं नंबर ऑफ मोल्स कितने हैं हमारे पास, P naught V naught by R T naught, ये इंटू टू, ये नंबर ऑफ मोल्स हैं टोटल पूरे सिस्टम में गैस के इतने मोल्स हैं। और फाइनल बात करें, फाइनल लिख सकता हूं, final pressure P final, volume final कितना हो चुका है, two V naught plus two V naught, four V naught हो चुका है वॉल्यूम, क्योंकि अब डबल हो चुके हैं वॉल्यूम, है ना, divided by R into temperature final अभी भी कितना है, टी नॉट के बराबर है। अब इसे आप करिए सॉल्व, देखिए क्या मिलता है, आर टी नॉट से आर टी नॉट गया, यहाँ आपको मिलता है two times P naught V naught is equal to final pressure into four V naught. V naught से वी नॉट भी चला गया, दो से चला गया दो बार, so final pressure is P naught by two. तो final pressure P naught by two हो जाता है पूरे सिस्टम का। चेक कर लीजिए हमारे पास answer P naught by two and final temperature is T naught. ठीक, इस तरीके से सवाल को सॉल्व किया जा सकता है। इसके बाद चलते हैं आगे। सवाल है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 34, जिसमें दिया है an ideal gas having density this much. Ideal gas है, डेंसिटी इतना है ग्राम पर मीटर क्यूब में, तो किलोग्राम पर मीटर क्यूब में आप इसे बदल सकते हैं थाउजेंड से मल्टीप्लाई करके, टेन रेज़ पावर थ्री से मल्टीप्लाई करके। सो 1.7 किलोग्राम पर मीटर क्यूब आपको ये डेंसिटी मिल जाती है at a pressure of this much. ये प्रेशर है हमारे पास, is filled in a cone tube. ये हमारे पास ट्यूब है, कुन ट्यूब इसे कहते हैं। <laughs> ओवर एक्सपोज्ड हो गई है इमेज तो कुछ दिख नहीं रहा है, ठीक है, मान लीजिए ट्यूब है ना, ना भी पता हो तो कोई दिक्कत नहीं। When the gas is resonated at a frequency of 3 kilohertz, nodes are formed at a separation of 6 centimeter. अब इस सवाल को करने के लिए आपको वेव्स की वेव्स के कॉन्सेप्ट की आपको जानकारी होनी चाहिए। स्टैंडिंग वेव्स क्या होती हैं और नोड्स एंटी नोड्स क्या होते हैं। तो मैं आपको फिर भी समझा देता हूं यदि आपने कभी नहीं पढ़ा है तो। तो जब भी आ, हम बात करते हैं एक गैस की, गैस इनक्लोज्ड है एक ट्यूब के अंदर, क्लोज्ड कंटेनर में गैस रखी हुई है और हम उस कंटेनर में यदि वाइब्रेशन बाहर से प्रोड्यूस करते हैं तो उस कंटेनर के अंदर जो एयर है वो भी वाइब्रेट होने लगती है। गैस के जो पार्टिकल्स हैं, एयर के जो पार्टिकल्स हैं, वो भी वाइब्रेट करने लगते हैं। तो उस वाइब्रेशन का, वाइब्रेशन में वाइब्रेट करते हैं तो हम जानते हैं कि वाइब्रेशन में जो पार्टिकल्स हैं वो मूव कर रहे होंगे। वाइब्रेशन ऐसे, वाइब्रेशन कैसे होता है? आप सोचिए आपके पास नोकिया तैतीस दस है और वो रखा हुआ है टेबल पे और फोन जो है वाइब्रेट हो रहा है। तो वाइब्रेट कैसे होते हैं? इस तरीके से वाइब्रेट होते हैं, इस तरीके से वाइब्रेट होते हैं, ये वाइब्रेशन है। तो ये वाइब्रेशन है, इसका मतलब टू एंड फ्रो मोशन है, पार्टिकल का टू एंड फ्रो मोशन है। तो टू एंड फ्रो मोशन को हम ऐसे वेव के द्वारा दिखाते हैं कि कुछ पार्टिकल इधर जा रहे होते हैं, कुछ पार्टिकल इधर आ रहे होते हैं, तो ये इस तरीके से और, आ, कह सकते हैं कि वाइब्रेट हो रहे होते हैं। तो ये पैटर्न बनता है वाइब्रेशन का, इस तरीके से एक वाइब्रेशन का पैटर्न बनता है। और इन वाइब्रेशन के पैटर्न में ये वाले जो पॉइंट्स हैं इनको नोड कहा जाता है। नोड, ये आपके पास है नोड। इन नोड्स के बीच का डिस्टेंस आपको दिया हुआ है 12 सेंटीमीटर के बराबर, और ये नोड के बीच की जो दूरी है, दो कॉन्सेक्यूटिव नोड्स के बीच की जो दूरी है वो लैम्डा बाई टू के बराबर होती है। ये क्लास नाइन्थ में आपने पढ़ा होगा कि ये एक वेवलेंथ होती है और इस वेवलेंथ का जो आधा है वो होता है हमारे पास लैम्डा बाई टू। ठीक, सो लैम्डा बाई टू की वैल्यू आपको दी हुई है 12 के बराबर। Lambda by two is equal to twelve, lambda by two is equal to twelve, तो लैम्डा आपको कितना मिल जाएगा, आपको 24 के बराबर। 6 दिया है, अच्छा ये 6 दिया है तो 12 सेंटीमीटर आपको मिल जाता है लैम्डा की वैल्यू। आपने क्लास नाइन्थ में एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, v is equals to f lambda for waves. Waves के लिए आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, v speed of wave is equal to frequency of wave into lambda. तो जो फ्रीक्वेंसी हमारे पास है कितनी, 3 किलो हर्ट्ज, यानी कि 3000 हर्ट्ज के बराबर फ्रीक्वेंसी है। लैम्डा की वैल्यू है 12 सेंटीमीटर बाई 1000 कर देंगे तो आपको v मिल जाता है। तो 0 सेंटीमीटर के लिए दो जीरो लगानी है, तो एक दो एक दो आपको मिल जाता है 360 मीटर पर सेकेंड। तो आपको स्पीड ऑफ वेव मिल जाता है 360 मीटर पर सेकेंड। और हम ये जानते हैं कि एयर के अंदर जो स्पीड होती है वो होती है हमारे पास v is equal to under root of gamma P by rho. Gamma P by rho के बराबर होती है स्पीड। स्पीड आपको पता चल गया 360 मीटर पर सेकंड के बराबर है। गामा की वैल्यू पता नहीं है कितना है। P जो है प्रेशर कितना है हमारे पास 1.5 10 to the power 5, 1.5 into 10 to the power 5 pascal divided by rho, density is 1.7। Square कर दीजिए आप इसको, 360 into 360 into 1.7 divided by 1.5 into 10 raised to the power 5। तो ये सॉल्व करने पर आपको मिलता है 1.4 के आसपास, 1.4 के आसपास ये आपको मिलता है, 1.47 मिलता है आपके पास, 1.4666, 1.47 के आसपास। और गामा यदि आपको मिल गया तो आप यहाँ से क्या निकालना है आपको, मोलर हीट कैपेसिटी सीपी और सीवी निकालनी है। तो सीवी का फॉर्मूला लगा सकते हैं R upon gamma minus one, R upon gamma minus one, तो आपको मिल जाएगा यहाँ से सीवी। इसको सॉल्व कर लीजिए और सीपी माइनस सीवी जो है आर के बराबर होता है, तो सीपी की वैल्यू आपको मिल जाएगी सीवी प्लस आर के बराबर। सॉल्व कर लीजिए, आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है।